जब आप काफ़ी टाइम से ब्लॉगिंग कर रहे हो तो काफ़ी टाइम से यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हो तो कभी ना कभी ऐसा आता होगा कि आपके पास वीडियो के टॉपिक ख़त्म हो जाते होंगे या फिर आपके ब्लॉग पे लिखने के लिए आपके पास कोई blog post idea नहीं है। तो सबसे पहले तो वीडियो को लाइक करके और कमेंट में मेरे को बताओ कि आपके साथ ऐसा होता है कि नहीं, क्योंकि जनरली मेरे साथ तो होता है, जब आप लंबे टाइम से ब्लॉगिंग कर रहे हो, आप सारी पोस्ट डाल चुके हो, सारी वीडियो जो भी टॉपिक आपके माइंड में थे सब खत्म हो चुके हैं, तो फिर एक बार आता है कि भाई अब क्या डालूँ मैं, अब तो मेरे पास कुछ है ही नहीं, अब मेरे पास कोई वीडियो का टॉपिक नहीं है, मेरे पास कोई ब्लॉग पोस्ट का टॉपिक नहीं है। तो मेरे को कमेंट में बताओ कि आप लोगों के साथ ऐसा होता है या नहीं होता, और आप कितने टाइम से ब्लॉगिंग कर रहे हो एंड इसका आप सॉल्यूशन कैसे निकालते हो। बाकी इस वीडियो में तो मैं अपने जो मेरे जो जब मेरे पास टॉपिक ख़त्म हो जाते हैं तो मेरे जो तीन बेस्ट हैं, मेरे जो तीन बेस्ट प्लेटफॉर्म है, तीन बेस्ट मेथड है जिनके थ्रू मैं नए नए टॉपिक, नए नए blog post idea लेके आता हूँ। और जो तीसरा वाला है वो तो है मेरा ब्रह्मास्त्र, सबसे पहले मैं वही यूज़ करता हूँ और वो एक ऐसा मेथड है, तीन स्टेप का मेथड है और सिर्फ पाँच मिनट का खेल है। तीन स्टेप का मेथड, पाँच मिनट का खेल, और उसकी मदद से आप low competition, not even blog post idea, बल्कि उसकी मदद से अगर आप कीवर्ड रिसर्च करते हो तो उसकी मदद से आप लो कंपटीशन कीवर्ड भी फाइंड आउट कर सकते हो। तो वो तो मेरा तीसरा ब्रह्मास्त्र है, उसके बारे में मैं वीडियो में एंड में बताने वाला हूँ। और तीन मेथड की हम बात करेंगे। और भाई वीडियो को यार आप लोग वीडियो देख रहे हो, वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हो, कमेंट नहीं कर रहे हो, तो आपके लाइक्स नहीं आ रहे, आपके कमेंट्स नहीं आ रहे, तो मुझे मोटिवेशन नहीं मिल रहा। भाई लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, उसमें आपका पैसा नहीं लगने वाला। तो लाइक कमेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, मुझे मोटिवेशन मिलेगी तो आप लोगों के लिए ऐसी वीडियो मैं लेके आता रहूँगा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना इस वीडियो के बारे में जैसा भी आपको लगे, और आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए वो भी मेरे को बता देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस जैसा कि मैंने बोला, जो मेरा ब्रह्मास्त्र है तीसरा मेथड, वो तो वीडियो में मैं आपको आगे चल के बताऊंगा, उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि वो बहुत अमेजिंग चीज़ है। सिर्फ तीन स्टेप का खेल है और पाँच मिनट का गेम है एंड आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो सबसे पहले प्लेटफॉर्म की मैं बात करता हूँ, सबसे पहला मेथड, ये मेरा एक मतलब कह सकते हो ना दिल से जुड़ा हुआ मेथड है, और ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि बहुत ज़्यादा अंडर यूटिलाइज्ड है, या फिर मैं कह लूँ कि जो भी ब्लॉगर्स हैं उनको इस प्लेटफॉर्म के बारे में पता है, बट इस प्लेटफॉर्म की जो कैपेबिलिटी है, इस प्लेटफॉर्म को यूटिलाइज करके आप जो जो चीज़ें कर सकते हो वो चीज़ें भी लोगों को पता है, लेकिन वो लोग, लेकिन आप लोग इस प्लेटफॉर्म को यूटिलाइज नहीं कर रहे हो, आप लोग इस प्लेटफॉर्म को यूज़ नहीं कर रहे हो। ये ऐसा प्लेटफॉर्म है, ट्रस्ट मी, इस प्लेटफॉर्म की मदद से आप अपने ब्लॉग पर ट्रैफिक लेके आ सकते हो, इस प्लेटफॉर्म की मदद से आप blog post idea ले सकते हो जो कि मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। इस प्लेटफॉर्म की मदद से आप एफिलिएट सेल लेके आ सकते हो, इस प्लेटफॉर्म की मदद से आप अथॉरिटी कर सकते हो, इस प्लेटफॉर्म की मदद से आप फ्री में एफिलिएट मार्केटिंग लीड्स कनेक्ट कर सकते हो। मतलब ये मैं बोलता हूँ, इसके बारे में मैंने पहले भी बात करी थी, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, ऑल इन वन प्लेटफॉर्म है, गोल्ड माइन मैं इसे बोलता हूँ इस प्लेटफॉर्म को। तो ज़्यादा सस्पेंस नहीं रखते हैं, प्लेटफॉर्म है कोरा।
अब कोरा सुन के आपको, आप कहोगे भाई कोरा तो मेरे को पता है, इसमें नया क्या है? भाई नया कुछ भी नहीं है, कोरा में नया कुछ भी नहीं है। आपको पता है कोरा से क्या सारी चीज़ें होती हैं, बट आप कोरा को यूटिलाइज नहीं कर रहे हो, कोरा को भाई आप यूज़ नहीं कर रहे हो। लोग बोलते हैं भाई मेरे ब्लॉग पे ट्रैफिक नहीं आ रहा, तो मैं सबसे पहले बोलता हूँ भाई हमारे पास गोल्ड माइन है, कोरा है, कोरा को यूटिलाइज करो, कोरा पे आंसर लिखो। मेरी प्रोफाइल देखो, मैं आज भी कोरा पे आंसर लिखता हूँ, और यहाँ पर अगर आप मेरी प्रोफाइल जाके देखोगे कोरा पे, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाके चेकआउट कर सकते हो, या कोरा पे जाके सर्च करोगे तो प्रोफाइल मिल जाएगी। मेरे को देखो 182.3 के व्यूज़ हैं, हर महीने 4000 व्यूज़ आते हैं, और इनमें से 10-20% मेरे ब्लॉग पे ट्रैफिक आता है, मेरी वीडियोस पे व्यूज़ आते हैं। कोरा से सिर्फ आप ब्लॉग पे ट्रैफिक नहीं ला सकते, आप अपनी वीडियो के व्यूज़ भी बढ़ा सकते हो अगर आप यूट्यूब पे वीडियो बनाते हो। देखो यहाँ पर मैंने अपनी वीडियो भी प्रमोट कर रखी है, तो वो किसी और दिन बात करेंगे, अभी बात करते हैं blog post idea. तो भाई यहाँ पर कोरा पे आपको मिलता है सर्च का ऑप्शन, तो जो भी आपका आइडिया है, जिस भी टॉपिक पे, जिस भी निश पे आप काम करते हो, उस निश पे आपको सिंपली वो निश डालना है। और अगर थोड़ा बहुत आइडिया है तो उसके रिलेटेड थोड़ा लॉन्ग टेल कीवर्ड डाल दो। चलो मेरा निश है ब्लॉगिंग, मैं सीधा जाके ब्लॉगिंग सर्च करता हूँ और यहाँ से मुझे मिलेंगे content ideas. तो यहाँ पर मैं ब्लॉगिंग है, इसको हम ओपन करते हैं। अब यहाँ पर देखो, अब मैं ब्लॉगिंग इतने टाइम से कर रहा हूँ तो ऑलमोस्ट सारे टॉपिक पे मैं वीडियो बना चुका हूँ, ब्लॉग पोस्ट लिख चुका हूँ, तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो हम देखते हैं यहाँ पर सर्च करते हैं ब्लॉगिंग से रिलेटेड कुछ होगा, कुछ हमें आइडिया मिलेगा, कोई नया, कोई किसी ने कोई ऐसा क्वेश्चन पूछा होगा रिसेंटली जो लोगों को नहीं पता होगा, या फिर आप क्या कर सकते हो ब्लॉगिंग में लोगों को, जिन जिन लोगों को आप फॉलो करते हो वहाँ से आप आइडिया ले सकते हो। तो जैसे ये देखो, what is the role of digital marketing in various industry, how will digital marketing marketing transform business in 2021। बहुत अच्छा टॉपिक है, बहुत ही मतलब फ्यूचरिस्टिक टॉपिक है कि भाई अब मैंने इस टॉपिक पे तो ना कभी कोई वीडियो बनाई है, ना मैंने इस टॉपिक पे कभी कोई ब्लॉग पोस्ट लिखी है, तो एक आइडिया तो मुझे यहाँ पे सामने सामने आपके सामने मिल गया लाइव कि भाई डिजिटल मार्केटिंग का फ्यूचर में 2021 में 22 में क्या रोल होने वाला है और कैसे ये अलग-अलग इंडस्ट्री को, कैसे ये अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ को चेंज करने वाला है, है ना कमाल का। उसके बाद और थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं, how can a brand measure impact. चलो इस ये मेरे निश से थोड़ा रिलेटेड नहीं है तो मैं इसको छोड़ देता हूँ। उसके बाद थोड़ा नीचे जाते हैं, ये देखो, how do I create a content to reach my audience in contemporary matter, तो ये भी आप ले सकते हो। तो बहुत सारे जो भी आपका निश है ना उससे रिलेटेड सिंपली जाके आपको सर्च करना है। जैसे मान लो अब ब्लॉगिंग में सबसे ज़्यादा लोगों की दिक्कत होती है ट्रैफिक, तो हम वही सर्च कर लेते हैं, इंक्रीज ब्लॉग ट्रैफिक।
ठीक है, अब इसके रिलेटेड हमें अलग-अलग कंटेंट आइडिया मिलेंगे यहाँ से। तो देखो, what are the best ways to increase blog traffic, traffic बढ़ाने के सबसे बढ़िया तरीके। ठीक है, जैसे यहाँ पे एक ये बहुत बढ़िया, is S E O press effective for increasing blog traffic. तो इससे रिलेटेड ना मैंने कोई पोस्ट लिखी है, ना मैंने कोई कंटेंट डाला है। एस ई ओ प्रेस जो भी है, प्लगइन है, थीम है, उसके ऊपर मैं एक वीडियो भी बना सकता हूँ, एक मैं यहाँ पर ब्लॉग पोस्ट भी लिख सकता हूँ। How do I start blog a blog website and how how can I increase traffic, ये हो गया हमारा। What are the proven strategies to increase blog traffic, ये भी इसके ऊपर चलो मैंने वीडियो बना रखी। अब देखो ये एक बहुत बढ़िया टॉपिक है, does an email subscription increase blog traffic, email marketing से आप कैसे अपनी वेबसाइट का ट्रैफिक बढ़ा सकते हो। अब इस टॉपिक पे ना कभी वीडियो बनाई है ना कभी ब्लॉग पोस्ट, तो भाई कोरा को आप ऐसे यूज़ कर सकते हो। और मैंने क्या बताया, सिर्फ आप यहाँ पर blog post idea नहीं, यहाँ से आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। तो ये तो था हमारा प्ले तो ये तो था हमारा पहला प्लेटफॉर्म। आई होप आपको बढ़िया लगा होगा। अगर पसंद आया तो बताओ कोरा को आपने अभी तक यूज़ करा है नहीं करा। अब बात करते हैं हमारे दूसरे प्लेटफॉर्म की जो कि है यूट्यूब। अब यूट्यूब क्या है ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, आप सभी लोगों को पता है। बट आप यूट्यूब यूज़ किस लिए करते हो? वीडियो देखने के लिए, वहाँ पे डाटा कंज्यूम करने के लिए, सीखने के लिए। बट जब आप क्रिएटर हो, जब आप ब्लॉगिंग करते हो, आप कंटेंट क्रिएट करते हो, वीडियो बनाते हो, तो यूट्यूब को आप कंटेंट क्रिएटर के नज़रिए से भी देख के वहाँ से blog post ideas भी ले सकते हो, वीडियो आइडियाज़ भी ले सकते हो। अब आप ब्लॉगर हो, आप चलो YouTube video नहीं बनाते हो, आप सिर्फ ब्लॉगिंग करते हो, तो YouTube से आप उसके लिए भी आइडिया ले सकते हो। जो भी आपका निश है उससे रिलेटेड। जैसे अभी मान के चलते आप एक टेक निश में आपका ब्लॉग है, अब आपको पता नहीं है कि भाई मैं क्या पोस्ट लिखूँ, तो आप सीधा YouTube पे जाओ, यहाँ पे सर्च कर लो लेटेस्ट स्मार्टफोन 2021 या फिर अपकमिंग स्मार्टफोन 2021। अब यहाँ पे आपको लेटेस्ट वीडियो मिल जाएंगी जो भी है। अगर यहाँ पे भी नहीं मिलती है तो फिल्टर का ऑप्शन है, फिल्टर के ऑप्शन में जाओ और यहाँ से this week this month आप कर दो, इस महीने में जो लेटेस्ट वीडियो होंगी वो आपको मिल जाएंगी। जैसे यहाँ से देखो ये एक हमें आइडिया मिली, top ten best upcoming mobile phone launches November 2020, तो ये आपको एक आइडिया मिल गया। टॉप फाइव जी स्मार्टफोन और भी बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ से मिल सकती है। अब मान लो आपका कोई हेल्थ निश है, तो हम कुछ भी किसी भी किसी भी आप डिजीज़ के बारे में सर्च कर सकते हो, तो वहाँ से आइडिया ले सकते हो। मान लीजिए मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ इंक्रीज ब्लॉग ट्रैफिक, यहाँ से हम उस कीवर्ड को लेके चलते हैं, तो यहाँ से हमें आइडिया मिल गया। अब इस कंटेंट को मैं ब्लॉग पोस्ट के फॉर्म में, ये जो वीडियो है, अब क्या करो, आपको समझ में नहीं आ रहा ना कि कंटेंट लिखना क्या है, तो वो भी आप जैसे मान लो कोई भी वीडियो देख लो, how to increase blog traffic fast, इस वीडियो में जो जो बताया उसको आप कंटेंट फॉर्म में कन्वर्ट करके अपने ब्लॉग पोस्ट पे पोस्ट कर दो, आपको blog post idea मिल गई, आपको वीडियो आइडिया मिल गई, या इस वीडियो को देख के यहाँ से थोड़ा बहुत अपना ऐड करके आप एक नई वीडियो बना दो। That's how you will get blog post idea, that's how you will get video topic idea. अब बात करते हैं हमारे तीसरे और ब्रह्मास्त्र की, जिसका आप सभी लोग इंतजार कर रहे हो। तो भाई उसके लिए हमें चाहिए होगा एसईओ टूल, और मैं यहाँ पे बेस्ट सजेस्ट करता हूँ आप एच रेफ। अब एच रेफ आपको सौ डॉलर लेने की ज़रूरत नहीं है, चीपेस्ट प्राइस में आप यूज़ कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा जहाँ से मैं यूज़ कर रहा हूँ, आप देख सकते हो मैं यहाँ से यूज़ कर रहा हूँ, आप भी वहीं से यूज़ कर सकते हो, बहुत ही सस्ता है और नीचे Coupon Code भी मिल जाएगा। तो मैं यहाँ से जाता हूँ एच रेफ। इसमें हमें सिर्फ तीन स्टेप, इसमें सिर्फ हमें तीन स्टेप करने हैं और हमें वहाँ से low competition keyword, blog post idea सब कुछ हमें मिलेगा, सब कुछ हमें मिलेगा। तो कुछ भी ले लो, जो भी आपका निश है। अब आपको ये तो पता ही होगा कि भाई आपके कॉम्पिटिटर कौन है, ठीक है। तो अब मान के चलो मेरा निश है ब्लॉगिंग, BloggingQnA मेरी वेबसाइट है और मैं मान के चलता हूँ ब्लॉगर्स पैशन जो वेबसाइट है वो मेरी कॉम्पिटिटर है। अब मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पर क्या blog post idea चाहिए, यहाँ पर मुझे blog post idea चाहिए, वीडियो आइडिया चाहिए और लो कंपटीशन कीवर्ड भी चाहिए। तो तीनों काम होंगे हमारे इस ब्रह्मास्त्र से। तो क्या करना है, जो भी वेबसाइट है अपने कॉम्पिटिटर से आपको अपने कॉम्पिटिटर के आइडिया, कॉम्पिटिटर की स्ट्रेटजी आपको चुरानी है। वो कैसे चुरानी है, वो चुराएंगे हम एच रेफ की मदद से। तो जैसे मान लो ये मेरे कॉम्पिटिटर हैं अनिल सर, हम इसका लिंक कॉपी करते हैं, एच रेफ में जाएंगे, एच रेफ में जाने के बाद हमने सिंपली डाला, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हमें देखना है, हमें यहाँ से blog post idea निकालने हैं, साथ ही साथ ऐसे blog post idea जिन पे कंपटीशन कम हो, जो जल्दी रैंक हो और हमें जल्दी रिजल्ट मिले। तो अब यहाँ से हम सीधा, पहला स्टेप था हमने यहाँ पे डाला वेबसाइट का यूआरएल। दूसरा स्टेप क्या है, हमें जाना है इनके ऑर्गेनिक कीवर्ड में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस वेबसाइट पर इतना ऑर्गेनिक ट्रैफिक है, सिर्फ ऑर्गेनिक, और इतने सारे ऑर्गेनिक कीवर्ड है। तो दूसरा स्टेप क्या है, हमें जाना है इनके ऑर्गेनिक कीवर्ड में। तो सिंपली मैं यहाँ से ऑर्गेनिक कीवर्ड पे क्लिक करता हूँ एंड उसके बाद जो तीसरा स्टेप है, तीसरे स्टेप में हमें यहाँ पर सिर्फ दो फिल्टर लगाने हैं। तो पहला स्टेप वेबसाइट का यूआरएल डालना, दूसरा स्टेप वेबसाइट के ऑर्गेनिक कीवर्ड में जाना, तीसरा स्टेप हमें लगाना है फिल्टर। फिल्टर में हम कीवर्ड डिफिकल्टी लगाएंगे जीरो से लेके फाइव तक, तो वो आपके ऊपर डिपेंड है आप कितने कीवर्ड वाले कंपटीशन पे काम कर सकते हो। अगर बिल्कुल नहीं हो तो जीरो टू फाइव सिलेक्ट कर लो। उसके बाद सर्च वॉल्यूम का फिल्टर आपको लगाना है, वो आप लगा सकते हो जीरो से लेके थाउजेंड वर्ड तक, ठीक है। मेरा बेस्ट सजेशन वही है, अगर आप नए हो तो इसी हिसाब से चलो। एंड ओके, ये हो गया थाउजेंड तक अप्लाई करते हैं and the Brahmastra will work now. अब यहाँ पर आपको मिलेंगे लो कंपटीशन कीवर्ड प्लस नए नए blog post idea. अब देखो जैसे ये है पेट फ्लाइन नेटवर्थ, अब ये देख सकते हो इसका सर्च वॉल्यूम दो सौ है, कीवर्ड डिफिकल्टी इतना इतना ट्रैफिक आ रहा है, तो इस पे मैं काम कर सकता हूँ, मुझे blog post idea मिल गया। उसके बाद blue host versus host monster, इस पे भी मैं कर सकता हूँ, कीवर्ड डिफिकल्टी भी कम है, मेरे पोस्ट जल्दी रैंक भी होंगे, मेरे पास ट्रैफिक भी आएगा, अर्निंग भी आएगी, और जो हमारा मेन मोटिव था blog post idea वो भी हमारा यहाँ से सॉल्व हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पर देखो Namecheap, Black Friday deal, get free Tumblr follower fast. यहाँ से आपको देखो ये मेरे को बहुत बढ़िया लगा, how to increase Tumblr follower, तो इसको तो भाई साहब मैं नोट करने वाला हूँ, मैंने कॉपी कर लिया है।
एंड इसको मैं करने वाला हूँ नोट, बहुत ही बढ़िया, ये मेरे को एक मिला है। उसके बाद बेस्ट फ़ोन फॉर ब्लॉगिंग, ये भी ये भी अच्छा कीवर्ड है, blog post idea मेरे को मिल गया। तो भाई ये था पूरा ब्रह्मास्त्र। इसके बाद कोई और टूल की किसी और चीज़ की ज़रूरत है ही नहीं आपको। सिर्फ तीन मेथड में पाँच मिनट में आपको blog post idea, low competition वाले blog post idea मिल जाएंगे। I hope video पसंद आएगी। तो भाई इस ब्रह्मास्त्र के लिए लाइक तो कर दो यार, लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करो। आप फ्री है, आपका कुछ नहीं जा रहा उसमें, बस मुझे मोटिवेशन मिलती है तो मैं आप लोगों के लिए ऐसी और भी प्रैक्टिकल अमेजिंग वीडियो लाता रहता हूँ। तो लाइक कमेंट शेयर कर देना और मिलता हूँ आपसे नई वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care, have fun.